Hello friends, मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे हैं movies talk show channel, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं कई सारी मूवीज और सीरीज के अपडेट के बारे में, जिनसे आपको पता चल जाएगा कि असल में बॉलीवुड में कौन कौन सी फिल्म और सीरीज के प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है और किससे रिलेटेड अच्छी न्यूज निकल कर आई है और ऑब्वियसली किससे बैड। तो चलिए अब आपके टाइम को बिल्कुल भी ना वेस्ट करते हुए बात करते हैं उन सभी के सभी डिटेल्स की, यानी कि अपडेट की, जिससे पहले बनेगी मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट, जो कि है चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, तो बात करें सबसे पहले अपडेट की, तो शाहिद कपूर की जर्सी और KGF chapter 2 को सेंसर बोर्ड की तरफ से UA के सर्टिफिकेट मिल गए हैं। यानी कि अब बारी तलापति विजय की Beast फिल्म की है, जिसे लेकर डिस्ट्रीब्यूटर्स की तरफ से किस तरीके की फुर्ती दिखाई जाएगी उसका पता तो आने वाले दिनों में ही चलेगा, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटर्स की तरफ से Beast फिल्म यानी कि रॉ को लेकर कई सारे दावे भी किए जा रहे हैं, जिसमें UFO को CEO Pankaj Jaisha का यही कहना है कि इस फिल्म को 600 से 700 स्क्रीन मिल रही है, वो भी सिर्फ और सिर्फ हिंदी की। यानी कि ऐसे में तो टक्कर इस फिल्म की KGF chapter 2 से काफी बराबर की रहेगी, जिसमें जर्सी फिल्म का स्टैंड तो बहुत ही ज्यादा कम लग रहा है। जिससे हटकर अब आ जाए ZEE5 पर रिलीज होने वाली फिल्म फॉरेंसिक पर, तो इस फिल्म के फर्स्ट लुक पोस्टर को रिलीज कर दिया गया है, जिसमें हम राधिका आप्टे के साथ साथ विक्रांत मैसी को देख सकते हैं। बाकी रही बात रिलीज डेट की, तो अब तक उसकी ऐसी कोई भी ऑफिशियल अपडेट निकल कर नहीं आई है, लेकिन इस फिल्म से रिलेटेड ये बात कंफर्म कर दी गई है कि ये फिल्म एक्चुअल में इसी सेम नाम की मलयालम फिल्म की रीमेक है, जो कि मेरी नजर में एक ठीक ठाक सी फिल्म थी और शायद ये बात मेकर्स को भी पता है, इसलिए इस फिल्म को ZEE5 पर रिलीज किया जा रहा है, थिएटर में बिल्कुल भी नहीं। और अब बात करें प्राइम वीडियो की, तो प्राइम वीडियो पर 22 अप्रैल के दिन गिल्टी माइंड्स की Hindi legal drama series release की जाएगी, जिस कंटेंट में कितना दम है उसका पता तो ट्रेलर देखकर ही चलेगा, क्योंकि ऐसे टॉपिक काफी ज्यादा टफ और इंटरेस्टिंग भी रहते हैं। लेकिन अगेन कहूंगा कि इस पर जजमेंट सीरीज के ट्रेलर को देखने के बाद ही निकल कर आएगा। जिनसे हटकर अब बात करें अजय देवगन की, तो अजय देवगन ने शिवाय के बाद पूरे 8 साल का गैप लिया था फिल्म को डायरेक्ट करने में, जिसमें अब उनकी फिल्म रनवे 13 ईद के लिए बनकर तैयार है रिलीज होने के लिए। जिसके बाद रूमर यही है बॉलीवुड हंगामा वालों की तरफ से कि वो इसके बाद भी एक और बड़े प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं, जिसे रिलीज करने का सपना उनका 2023 का है, क्योंकि ये फिल्म माइथोलॉजी के टच के साथ साथ काफी हैवी VFX से भरी पड़ी होगी, जिसका बजट अराउंड 400 करोड़ का बताया जा रहा है। यानी कि पैन इंडिया के लेवल की फिल्म, जिस पर उनकी पूरी टीम बहुत ही दिलो जान से काम कर रही है। लेकिन अब तक फिल्म से रिलेटेड ज्यादा डिटेल रिवील नहीं की गई है, क्योंकि अजय देवगन इसके अलावा भी भोला, दृश्यम 2 और सिंगम जैसी फिल्मों के प्रोजेक्ट में बिजी है, जिन प्रोजेक्ट को वो रूमर के अकॉर्डिंग इस साल पैकअप पर डाल देंगे। बाकी इस साल उनकी रनवे 34 के अलावा मैदान और thank God जैसी फिल्म भी रिलीज होगी, जिसके बाद वो अपने मेगा प्रोजेक्ट पर ध्यान देंगे। और अब आ जाए Animal फिल्म पर, तो इसके पहले अपडेट में मैंने आपको बताया था कि परिणीति चोपड़ा इस फिल्म का हिस्सा नहीं होने वाली है अपने दूसरे प्रोजेक्ट की वजह से, इसलिए अब एक नाम रश्मिका मंदाना का निकल कर आ गया है, जो उन्हें इस फिल्म में रिप्लेस करने वाली है, क्योंकि प्रोजेक्ट जो प्रोडक्शन के लिए रेडी होता है वो किसी भी एक्टर के लिए बिल्कुल भी नहीं रुकते, भले से ही एंड टाइम पर उन्हें कितने भी स्ट्रिक्ट डिसीजन क्यों ना लेने हो, जिस डिसीजन में अब रश्मिका इस फिल्म का हिस्सा बन चुकी है। बाकी बात करें विजय देवरकोंडा की लाइगर फिल्म की, तो इस फिल्म के मेजर कैरेक्टर माइक टाइसन ने अपनी डबिंग को कंप्लीट कर लिया है, जिस बात की कंफर्मेशन उन्होंने खुद दी है। यानी कि अब फिल्म इस साल 25 अगस्त के लिए पूरी तरीके से रेडी है थिएटर में रिलीज होने के लिए। जिसके बाद बात करें नेटफ्लिक्स की स्पाई थ्रिलर सीरीज खुफिया की, जिसे विशाल भरद्वाज डायरेक्ट करने वाले हैं, तो इस फिल्म के प्रोडक्शन को ग्रीन लाइट मिल गई है, जिसके लिए फिल्म के दो लीड तब्बू और अली फजल शूट के लिए निकल पड़े हैं। जिस फिल्म में उनके अलावा आशीष विद्यार्थी और वामिका गिब्बी भी नजर आने वाली है, जिसकी बाकी और कास्टिंग की कंफर्मेशन भी जल्द ही निकल कर आ जाएगी, क्योंकि प्रोजेक्ट तो इंटरेस्टिंग लग ही रहा है, जिसका रिजल्ट किस तरीके का निकल कर आएगा उसका सिवाय वेट करने के अलावा और कुछ नहीं किया जा सकता। जिसके बाद आ जाए रोनी स्क्रूवाला, नीतीश और अश्विनी अय्यर तिवारी के प्रोजेक्ट पर, जो सभी मिलकर तरला दलाल की बायोपिक पर काम कर रहे हैं, जिस फिल्म में उनके रोल के लिए हुमा कुरैशी को कास्ट किया गया है। बाकी अगर आप तरला दलाल को नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं कि 80s और 90s के टाइम पीरियड की वो एक बहुत ही फेमस कुक है, जिनके पूरे करियर के अप्स एंड डाउन को ऑब्वियसली इस फिल्म में बताया जाएगा और उनकी पॉपुलैरिटी हर घर तक 10 मिलियंस की कॉपी की बुक में कैसे पहुंची, यही इस फिल्म का मेन फोकस रहेगा। बट अब तक इस फिल्म की रिलीज से रिलेटेड कोई भी डिटेल रिवील नहीं की गई है, जिस पर हो सकता है कि जल्दी अपडेट निकल कर आ जाए। जिसके बाद आ जाए अली अब्बास की अपकमिंग शाहिद कपूर के साथ बनी हुई एक्शन अनटाइटल्ड फिल्म, जिससे रिलेटेड कोई भी डिटेल निकल कर नहीं आई है। तो बॉलीवुड हंगामालों की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इस फिल्म में शाहिद कपूर के अपोजिट डायना पेंटी है, जो इस फिल्म के अलावा सेल्फी और अद्भुत जैसे फिल्म के प्रोजेक्ट में भी नजर आने वाली है। लेकिन इस फिल्म में उनके होने की बात का कितना दम है उसका पता तो आने वाले दिनों में चल जाएगा। और इसके बाद आ जाए साजिद नडियालवाला के अंडर बन रही बवाल फिल्म पर, तो इस फिल्म में उनका टीम अप फिर से छिछोरे फिल्म के डायरेक्टर नीतीश तिवारी के साथ हुआ है, जिसमें फिल्म की दो लीड की कास्टिंग की कंफर्मेशन कर दी गई है, जिनमें से एक वरुण धवन है और दूसरी जाह्नवी कपूर। बाकी बात करें फिल्म की ऑफिशियल रिलीज डेट की, तो वो भी रिवील कर दी गई है कि ये फिल्म हमें नेक्स्ट ईयर 7 अप्रैल को देखने मिलेगी। जिस न्यूज को सुनकर सलमान खान के फैंस बहुत ही ज्यादा नाराज है, क्योंकि नीतीश तिवारी जैसे अच्छे डायरेक्टर वो भी नडियालवाला के बैनर में, जिनके बैनर में सलमान खान की ही फिल्म Kabhi Eid Kabhi Diwali भी बन रही थी, लेकिन इस फिल्म को फरहाद सामजी जैसा सड़ा हुआ डायरेक्टर मिला है, जिसे लेकर ट्रोलिंग भी बहुत बेहिसाब चल रही है। और फिर क्या, रिजल्ट तो निकल कर आना ही था, जो अब फाइनली निकल कर आ चुका है, वो भी अगेन बैड न्यूज पर, क्योंकि अब इस फिल्म को नडियालवाला के बैनर के अंडर नहीं बल्कि सलमान खान के बैनर के अंडर बनाया जा रहा है, जिसकी स्क्रिप्ट और उसके बजट को लेकर साजिद नडियालवाला कुछ चेंजेस करना चाहते थे, बट अनफॉर्चुनेट फिल्म की कहानी और घटिया डायरेक्टर भी रेडी थे, इसलिए इस प्रोजेक्ट को बैकआउट ना करते हुए सलमान खान ने अब इस फिल्म की पूरी की पूरी जिम्मेदारी अपने कंधों पर लेकर फैंस को फिर से निराश ही किया है, क्योंकि उनके बैनर के अंडर ये फिल्म बेकार डायरेक्टर फरहाद सामजी के साथ ही बनाई जा रही है। यानी अब तक बॉलीवुड ने वो लेसन नहीं लिया जो उन्हें दूसरे कंटेंट या फिर कहूँ साउथ की फिल्मों को देखकर लेना चाहिए कि लोग आज की तारीख में किस तरीके की फिल्म ज्यादा देखना पसंद करते हैं। लेकिन अब जो हो चुका है उसे फिलहाल तो बदला नहीं जा सकता, जिसमें अब ये फिल्म कैसी निकल कर आती है और कितने घटिया जोक्स के साथ उसका पता तो आने वाले दिनों में ही चल जाएगा। उसके बाद आ जाए आखिरी के दो अपडेट पर, जो कि आश्रम के सीजन 3 और असुर के सीजन 2 से रिलेटेड है। तो रूमर के अकॉर्डिंग ये दोनों ही सीरीज इसी साल अपना डेब्यू करेगी, जिसका अंदाजा अप्रैल से लेकर जून तक का लगाया गया है। लेकिन कितनी श्योरिटी के साथ अगेन उसकी मेरे पास ऐसी कोई भी अपडेट नहीं है, लेकिन सीरीज इसी साल आएगी ये बात पक्की है।
जिन सभी अपडेट को लेकर अब आपकी क्या राय है उस बारे में मुझे कमेंट कर कर जरूर बताइएगा, क्योंकि अब वक्त है वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे थे movies talk show चैनल, जिसे अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। बाकी अब मैं मिलता हूँ जल्दी आपसे दूसरी किसी वीडियो में किसी और फिल्म या फिर किसी और सीरीज के टॉपिक पर बात करते हुए। तब तक के लिए आप मेरे चैनल के बाकी दूसरे वीडियोस को भी इंजॉय कीजिए। Till then bye.